बताइए कि आप कहाँ पढ़ते हैं?
Central university Tamilnadu में।
तो कब तो भैया आपका पहला दिन का जो एक्सपीरियंस था वो काफ़ी अच्छा था। वहाँ पे सब लोग आपसे लोकल लैंग्वेज में बात नहीं करते हुए इंग्लिश में बात करते हैं। वहाँ टीचर फैकल्टी भी या फिर जो आपके दोस्त लोग हैं वहाँ पे फ्रेंड हैं लोग वो सारे इंग्लिश में बात करते हैं।
हम्म।
तो आपको वहाँ का पढ़ाई कैसा लगा? एवरेज जेन्युइन एकदम रिव्यू दीजिएगा। अच्छा।
अच्छा लगा फैकल्टी अच्छे हैं।
अच्छा।
कुछ मैडम है अच्छी मतलब टेस्ट अच्छा लेती है वो बच्चों का सारे बच्चों को।
मतलब आपको अच्छे से अच्छा ओके ओके। तो ये बताइए भैया कि वहाँ टेस्ट का कल्चर कैसा है? मतलब क्या टफ होता है या फिर चोरी वोरी हो सकता है?
नहीं नहीं टेस्ट चोरी नहीं होती है अच्छा टफ होता है।
तो चेकिंग वेकिंग पूरा गार्डिंग वार्डिंग होता है ना?
हाँ मोबाइल वगैरह चिट्टा वगैरह कहीं कुछ नहीं सर।
अच्छा ये जो सेमेस्टर एग्ज़ाम में ऐसा भी होता है क्या कि कुछ भी पेज में भर के आ गए तो आपको मार्क्स मिल जाता है? जैसे
नहीं कंटेंट होना चाहिए। सारे फैकल्टी का नहीं एचओडी का और कुछ है फैकल्टी। थोड़ा कॉपी वो लोग समय के अनुसार कम जाँच करते हैं बाकी और फैकल्टी मेंबर line by line content तो
सो दोस्तों जैसा कि आप समझ पा रहे हैं कि हायर पोजीशन के जो पोजीशन होल्डर जो लोग हैं वो वो अपने जो कॉपी चेक करते हैं वो बहुत ही जेन्युइन तरीके से करते हैं अपने पोजीशन के हिसाब से करते हैं। सो, अब हम भैया से बात करेंगे भैया जब आपका इंटर्नशिप हुआ अभी आपका कौन से सेमेस्टर में आप?
लास्ट सेमेस्टर फोर्थ
फोर्थ सेमेस्टर में। तो भैया आप इंटर्नशिप कब से हुआ था आपका?
एक थर्ड में हुआ था एक फोर्थ में होगा।
थर्ड सेमेस्टर में। तो थर्ड सेमेस्टर में कहाँ गए थे आप इंटर्नशिप पे?
चौथा। हम्म, बिहार में बिहार स्टेट कोऑपरेटिव बैंक आए थे।
तो क्या आपने खुद से चुना था बिहार कोऑपरेटिव या फिर वो कॉलेज ने दिया था सिलेक्शन के लिए?
हम्म, नहीं हम खुद से चुन के आए थे।
खुद से चुने थे। तो आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा कुछ हमारे को बताइए कौन से लोकेशन पे आप गए थे इंटर्नशिप पे?
यहाँ पटना में आए हुए थे और Bihar state cooperative bank Ashok Rajpath में है।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
यहाँ पैंतालीस दिन का इंटर्नशिप किया।
पैंतालीस जो हम व्यूअर्स भैया पैंतालीस दिन के इंटर्नशिप पे आए थे यहाँ पटना कोऑपरेटिव बैंक का कौन सा जगह बताया? अशोक नगर।
अशोक राजपथ गांधीनगर।
अशो, अशोक राजपथ में। तो वहाँ का क्या पहला दिन जब आप कंपनी में गए तो अब इससे पहले भी कहीं इंटर्नशिप कर चुके हैं कॉर्पोरेट में?
नहीं नहीं नहीं।
तो पहला आपको कैसे कैसा कुछ धक धक हो रहा होगा कि अंदर से कि यार पहले बार कॉर्पोरेट जा रहे हैं तो कैसा एक्सपीरियंस था आपका?
नहीं यूनिवर्सिटी अच्छा था यूनिवर्सिटी
कुछ शेयर करिए। हे गाइस हे गाइस आज हमारे साथ रिशु भैया जो विशाल के बहुत अपने करीबी भैया हैं और जुड़ गए हमारे साथ। आइए हम उनसे कुछ बातें करेंगे। भैया आप कहाँ पढ़ते हैं?
मैं Central university Tamilnadu में पढ़ता हूँ।
Central university Tamilnadu Tamilnadu में पढ़ते हैं दोस्तों। उनके कुछ पर्सनल जो परसेप्शन है और उनके जो पर्सनल थॉट्स है उस कॉलेज के बारे में आपको सेपरेटली जेन्युइन रिव्यू दिलवाएँगे आपसे वो आपके लिए सिर्फ़ ऑडियंस आपके लिए। और आइए हम देखते हैं भैया से बात करते हैं मज़ा आएगा बहुत मज़ा इस वीडियो में बने रहिए। गए या फिर अभी जाना बाकी है?
नहीं एक रखे हुए हैं चार्टेड अकाउंटेंट के अंदर ऑनलाइन कर रहे हैं।
अच्छा वो ऑनलाइन अभी कर रहे हैं? ओके तो उसमें आपका क्या एक्सपीरियंस रहा अब तक का?
टैली जीएसटी का कोर्स अभी बता रहे हो।
अच्छा वो टैली और
फिर हमको वहाँ से हम फाइव ईयर का डाटा लिए और हर दिन नहीं आना था वीक में दो दिन तीन दिन आना था और रिपोर्ट बना के तो हम वहाँ जमा किए फोर्टी फाइव डेज़ के करके।
हम्म। अच्छा अच्छा। अच्छा तो आपको ऐसा क्या बिलीव करते हैं आपकी जो आपने वहाँ पर इंटर्नशिप किया वो आपके जॉब लाइफ में कहीं ना कहीं आपको हेल्प करेगा?
हाँ करेगा।
क्योंकि अगर आपको ऐसा लगता है कि तो हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं एनालिसिस ये हम एज्यूम कर सकते हैं कि आपने वाकई में अच्छा काम किया और उस इंटर्नशिप जिसने आपको कॉर्पोरेट कराया वो अच्छे से करवाया है। तो अब आप ये हमें बताइए कि अब फिर उसके बाद आप कॉलेज गए होंगे उस इंटर्नशिप के बाद तो उसके बाद फिर आपका एग्ज़ाम हुआ होगा।
हम्म हाँ।
थर्ड सेम का एग्ज़ाम हुआ उसमें हम जो इंटर्नशिप किए थे उसका प्रेजेंटेशन भी था।
अच्छा अच्छा अच्छा।
पूरे यहाँ बैंक के बारे में बताना जहाँ मैंने कोऑपरेटिव बैंक में किया था इंटर्नशिप और सारा कुछ वो प्रेजेंट करना क्या टॉपिक था बैंक के बारे में या फिर उसका सर।
हम्म। ओके। तो भैया जब आप पहला दिन क्लास करने गए तो आपको कैसा लगा वो क्लासरूम का माहौल वहाँ के लड़कों का?
अच्छे थे थोड़ा सा कुछ तमिल वाले और मलयालम। मलयालम वाले जो केरला से आते हैं तेलुगु वाले हो गए आंध्र प्रदेश वाले।
तो आप पहले वहाँ पर कितने लड़के ऐसे बिहारी होंगे आपके क्लासमेट में?
अकेले थे हम।
अकेले? और आपको या फिर जो आप पहले सेमेस्टर में एडमिशन बताइए।
तो वहाँ एडमिशन हुआ है तो उससे पहले राजस्थान में गए थे सी यू राजस्थान में।
अच्छा तो वहाँ आपके कोई दोस्त सजेस्ट किया आपको या फिर आप खुद से गूगल किए थे?
खुद खुद से गए थे वहाँ पे हम।
तो आपको वहाँ पहले गूगल किए होंगे तो वहाँ का कैंपस के बारे में कुछ बताइए वहाँ का कैसा कैंपस है आपको कैसा लगा वहाँ पर जब आप पहला एंट्री लिए तो? क्या आपके एक्सपेक्टेशन से वो मैच कर रहा था वो आप जो सोच कर गए थे या फिर जो गूगल पे देखे थे एंट्री लिए तो? क्या आपके एक्सपेक्टेशन से वो मैच कर रहा था वो आप जो सोच कर गए थे या फिर जो गूगल पे देखे थे वो जेन्युइन था सब कुछ?
कुछ चीज़ें मैच कर रही थी कुछ चीज़ें नहीं कर रही थी।
जैसे कुछ चीज़ें में क्या उनकी रेस्टोरेंट या उनके कैंटीन वगैरह आप बोल रहे हैं या फिर स्टडी कर
कैंटीन स्ट्रक्चर से तो सेम था मतलब फ़ूड वगैरह थोड़ा सा दिक्कत कर रहा
फ़ूड वगैरह। और हम पढ़ाई की जब बात करें तो वहाँ पे आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था एडमिशन के लिए?
हम्म एंट्रेंस हुआ था।
एंट्रेंस तो वो कैसा एंट्रेंस होता है? हमारे ऑडियंस को जेन्युइन रिव्यू दीजिए क्या मतलब चोरी से उस एंट्रेंस को पार कर, पास कर सकते हैं या फिर टफ होता है?
टफ होता है थोड़ा।
टफ होता है तो उस उसको आपको क्लियर करना पड़ता है उसके बाद ही आपका एडमिशन होता है ना उसमें? सो, ऑडियंस आप बिल्कुल हमारे कॉलेज में कैसे कहते हैं? कैसे आपको कौन बताया था कि या फिर आपका वो ड्रीम कॉलेज रहा ऐसा क्या ऐसा कुछ?
ऐसा नहीं है कैट का प्रिपरेशन कर रहे थे।
अच्छा अच्छा।
फिर कैट दिए थे तो इंजीनियरिंग कॉलेज मिल रहा था।
हम्म।
उसके बाद सी यू सेट भी है बहुत लोग मैट देते हैं जैट देते हैं।
हम्म हम्म। बताइए कि आप कहाँ पढ़ते हैं?
Central university Tamilnadu में।
तो कब?